दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं RoyalQ का trade setting. जैसा कि आपको पता होगा कि RoyalQ एक सेमी ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन है, एक बोट है। इसको यूज़ करके आप बाइनेंस में ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको सारा चीज़ सेटिंग खुद से करना पड़ता है, खुद से आपको trade setting लगाना पड़ता है। अगर आपका सेटिंग सही है, अगर आपका कॉइन सिलेक्शन सही है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। अगर आपका सेटिंग सही नहीं है और आपने यहाँ से अच्छे तरीके से ट्रेड नहीं लगाया है तो आपको जो मार्केट में जिस टाइम आपको बाई करना चाहिए होता है उस टाइम आप बाई नहीं कर पाएंगे और आपका जो है सो फ्लोटिंग लॉस बढ़ता चला जाएगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो मेरा काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो लोग RoyalQ में ट्रेड कर रहे हैं और ट्रेड करके यहाँ पर इन्होंने अपना बाइनेंस के साथ लिंक करके trade setting किया हुआ है, लेकिन उसको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे लोग क्या मेजर मिस्टेक कर रहे हैं और क्या trade setting एक्चुअल में उसका होना चाहिए, ये सारा चीज़ें हम आपको इस वीडियो में डिटेल बात करने वाले हैं। तो वीडियो पर लास्ट तक देखिएगा और आराम से देखिएगा, तभी आप सारी चीज़ों को समझ पाएंगे और आप यहाँ से इस बोट का यूज़ करके डेली का ऑटोमेटिक ट्रेडिंग करके आप मैक्सिमम प्रॉफिट ले सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो लोग पहले से इस बोट को यूज़ करके ट्रेडिंग कर रहे हैं और ख़ास करके उसके लिए भी है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग अभी बोट को यूज़ करना चाहते हैं, जो लोग अभी लेटेस्ट स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो ये वीडियो अगर आप देख लेंगे, trade setting का सारा चीज़ आप आसानी से समझ जाएंगे और अच्छे से आप यहाँ पर ट्रेड कर पाएंगे। ना आपका यहाँ पर बोट कभी होल्ड होगा और ना ही आपका जो बोट पाउज मोड में होगा और आपका ट्रेडिंग रेगुलर चलता रहेगा। मार्केट कितना भी डंप हो, कितना भी पंप हो, आपका ट्रेडिंग यहाँ पर नहीं रुकेगा, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि जब भी मार्केट जब डाउन होता है तो कई लोगों का trade setting यहाँ पर रुक जाता है और वहाँ पर उसको सिस्टम के द्वारा मैसेज आना स्टार्ट हो जाता है, जो इस टाइप का मैसेज आना स्टार्ट हो जाता है और लोग वहाँ पैनिक हो जाते हैं कि इस टाइप का मैसेज का मतलब क्या है, मेरा ट्रेडिंग रुक गया है, अब मुझे क्या करना चाहिए, मेरा फंड स्टक हो चुका है। ये स्टक कैसे होता है उसके बारे में बात करेंगे, इस स्टक को कैसे रोका जा सकता है वो भी वहाँ पर डिटेल सोल्यूशन बात करेंगे। तो चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, सबसे पहली बात, अगर आप यहाँ पर RoyalQ में ट्रेड लगाने जा रहे हैं तो एक सेटिंग आप ज़रूर से ज़रूर जाकर कर लीजिएगा। आप बाइनेंस में जाकर और बाइनेंस में जाकर चेक कीजिएगा कि आपके स्पॉट वॉलेट में बीएनबी है या नहीं है। अगर आपके पास बीएनबी नहीं है, जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, मेरे पास यहाँ पर लगभग सौ डॉलर के बीएनबी हैं और यहाँ पर यूएसडीटी है। अगर आपके पास बीएनबी ज़ीरो है तो आप यहाँ पर ज़्यादा फी दे रहे हैं, क्योंकि RoyalQ में जो बाई सेल होता है, यहाँ पर जो डेली का जो बाई सेल होता है कि डेली सौ, पाँच सौ, हज़ार ट्रांजेक्शन तक हो जाता है। तो अगर आप हज़ार ट्रांजेक्शन सपोज कीजिए एग्जांपल के लिए आप सौ डॉलर दे रहे हैं, तो अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेडिंग सेटिंग करेंगे तो आप इसको आप यहाँ पर लगभग पच्चीस डॉलर तक यहाँ पर बचा सकते हैं, मात्र पचहत्तर डॉलर वहाँ दे सकते हैं, ठीक है। तो इससे इसके लिए आपको करना क्या आता है, सिंपल वे में सबसे पहला स्टेप मैं आपको यही बताऊंगा कि आप अभी के अभी बाइनेंस में जाइए, एक बार चेक कर लीजिए कि आपके पास यहाँ पर बीएनबी बैलेंस है या नहीं है। अगर आपके पास बीएनबी बैलेंस है तो जो भी बाइनेंस के द्वारा आपको फी लिया जाता है उस फी में आपका जो 25% कम हो जाता है, यानी कि आपको यहाँ zero point zero seven five percent यहाँ पर लिया जाएगा, ठीक है। तो ये देखने में हालांकि छोटी हो सकती है, लेकिन अगर आपका ट्रेडिंग फी का अगर 25% कम हो रहा है तो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कम हो रहा है। हम सजेस्ट करेंगे कम से कम आप दस डॉलर का बीएनबी जरूर रखिएगा, ठीक है।
तो चलिए अब हम यहाँ पर दूसरा सेटिंग की बात करता हूँ कि दूसरा सेटिंग आपको अपने एप्लीकेशन में क्या करना है।
इसके लिए आप सिंपल सा आप RoyalQ के माइंड सेक्शन में जाएंगे। माइंड सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पर एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपका एसेट बैलेंस कितना है। कम से कम दस डॉलर आपका हमेशा होना चाहिए, दस डॉलर से कम आपका नहीं होना चाहिए। दस डॉलर से कम होगा तो बार बार आपको नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो जाएगा। पाँच डॉलर से कम होगा तो और भी ज़्यादा नोटिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद अगर दो डॉलर से यहाँ पर कम होता है तो आपका जो ट्रेडिंग जो हो रहा है डेली पर, वो ट्रेडिंग आपका यहाँ पर रुक जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर एसेट बैलेंस में आप श्योर कीजिएगा कि मेरे पास दस डॉलर या पंद्रह डॉलर या पच्चीस डॉलर जो भी रखना चाहते हैं ये आप यहाँ रखिएगा, क्योंकि इससे जब भी आपको यहाँ पर बोट प्रॉफिट देता है तो उसी प्रॉफिट से आपका एसेट बैलेंस से आपका ट्वेंटी परसेंट जो है सो आपको बोट इस यहीं से लेता है। अगर आपके पास यहाँ पर नहीं रहेगा बैलेंस तो वो ट्वेंटी परसेंट नहीं ले पाएगा और इसके लिए बोट जो है सो आपका पाउच हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। तो इसलिए ये ज़रूर से ज़रूर आप जाकर दूसरा सेटिंग कर लीजिएगा। अब हम चलते हैं तीसरा और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग, वो है trade setting. trade setting अगर आपका सही रहेगा तो आपका कभी भी फ्लोटिंग लॉस नहीं बढ़ेगा, और अगर थोड़ा सा मार्केट डंप होता है, काफ़ी ज़्यादा डंप होता है मार्केट, तो फ्लोटिंग लॉस जो बहुत ज़्यादा जल्दी आपका यहाँ पर प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे होता है और फ्लोटिंग लॉस कैसे बढ़ता है वो भी बात करेंगे। सबसे पहली बात है कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि अगर आप एक कॉइन में ट्रेड लगाना चाहते हैं, पंद्रह डॉलर का ट्रेड रहेगा और उसके लिए आपके पास कम से कम दो सौ डॉलर का फंड होना चाहिए, ठीक है। अगर आप पाँच कॉइन में ट्रेड लगाए हैं तो आपके पास कम से कम एक हज़ार डॉलर का फंड होना चाहिए। लेकिन मिस्टेक लोग ये करते हैं कि उसके पास फंड तो एक हज़ार ही रहता है और वो सेटिंग जो फर्स्ट मार्जिन पंद्रह डॉलर का रखते हैं, लेकिन वो कॉइन जो है बहुत ज़्यादा सेलेक्ट कर लेते हैं, पाँच के जगह दस कॉइन सेलेक्ट करते हैं, पंद्रह कॉइन सेलेक्ट कर लेते हैं। हालांकि स्टार्टिंग में उसको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, ट्रेड बहुत अच्छे तरीके से चलता है और उसको लगता है कि नहीं अच्छा चल रहा है। लेकिन प्रॉब्लम तब हो जाती है जब मार्केट थोड़ा सा डाउन होता है तो उसका जो है सो पूरा बैलेंस स्टक हो जाता है, स्टॉप हो जाता है, बोट पाउच होता है, क्योंकि बोट को कम रेट पर कॉइन्स को उठाने के लिए, टोकन को बाई करने के लिए उसके बाद यूएसडीटी होना चाहिए, लेकिन वो यूएसडीटी सारा स्टक हो जाता है, कम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए आपको इस तरीके से नहीं करना है। आपको सिंपल वे में मैंने पहले बताया था पंद्रह डॉलर का ट्रेड रहेगा, एक कॉइन के ऊपर आपको दो सौ डॉलर का फंड रखना पड़ेगा। दो सौ से कम मैंने एक और सेटिंग दिया था डेढ़ सौ डॉलर का। डेढ़ सौ डॉलर का भी आप अगर आपके पास एक कॉइन का है डेढ़ सौ डॉलर तो आप जो है सो डेढ़ सौ डॉलर का ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। इसके साथ दूसरा जो trade setting था मेरा, ये है मेरा तीन सौ डॉलर का। चलिए दोनों का डिटेल में बात करते हैं, बिल्कुल आपको लाइव समझाते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर एल्गो खोल लेते हैं और एल्गो में जाकर यहाँ पर trade setting देखते हैं। trade setting देखिए, मैंने यहाँ पर जो रखा है सबसे ऊपर में जो मेरा फर्स्ट बाय अमाउंट है ये पंद्रह डॉलर का रखा है। पंद्रह डॉलर से मल्टीप्लाई होगा। मैंने मार्जिन कॉल लिमिट जो है ये दस मैंने सेट किया है। आप इसको जितना चाहे आप सेट कर सकते हैं, लेकिन ईजी टू यूज़ समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो हम बात करते हैं कि ये मेरा ट्रेड जो है ये मेरा डेढ़ सौ डॉलर का ट्रेड है, ठीक है। एक कॉइन पर ट्रेड लगाएंगे तो डेढ़ सौ डॉलर का ट्रेड होगा। trade setting क्या रहेगा और हम कैसे हमको आप डेढ़ सौ बता रहे हैं ये हम बता देते हैं। यहाँ पर जो मल्टीपल है, मैंने यहाँ पर मल्टीपल बाय इन रेशियो, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने सारे जगह में दस तक लेकर जो है सो मैंने सारा में एक डाल दिया है। सभी को अगर जोड़ देंगे एक से लेकर दस तक, तो ये दस होता है, ठीक है, ये दस हुआ। और मेरा फर्स्ट अमाउंट जो था, फर्स्ट जो बाई मेरा मल्टीपल मैंने आपको पहले बताया था, ये था पंद्रह डॉलर से, तो इसको पंद्रह डॉलर मल्टीपल करेंगे तो यहाँ पर मेरा हो जाता है डेढ़ सौ डॉलर का ट्रेड है ये मेरा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, ये तो टाइम्स समझ गए होंगे, ये प्रत्येक टाइम्स, और यहाँ पर देखिए फर्स्ट अमाउंट जो रहेगा कितने बाय रहेगा, तो यहाँ पर आप देखिए चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जब चाहे, मैंने ऊपर में वन परसेंट रखा है, आप दो ढाई जो भी रखना चाहते हैं रख सकते हैं। इसका मैंने धीरे धीरे परसेंटेज बढ़ाता गया है, और जैसे यहाँ पर दस परसेंट हुआ है, मैं यहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा यहाँ कर दिया दिया हूँ। यहाँ आप चाहे पंद्रह भी कर सकते हैं, यहाँ पर तीस भी कर सकते हैं, क्योंकि जब मार्केट डंप होता है तो दस परसेंट से होने के बाद मार्केट काफ़ी तेज़ी से नीचे गिरता है, इसलिए आप जितना दूर तक रखेंगे उतना ही अच्छा होगा। ये मेरा लास्ट पोजीशन है, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि लास्ट पोजीशन पर ना आए, इससे पहले ही मार्केट फिर से अप चला जाए, यहाँ से आने के बाद फिर से अप चला जाए। लेकिन फिर भी आप सिक्योर के लिए सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सबसे नीचे का जो है या फिर नीचे ऊपर का सबसे नीचे का दो तीन तक है वो ज़्यादा से आप यहाँ पर मार्जिन रखेंगे, ज़्यादा डाउन पर रखेंगे, ठीक है। और ऐसे भी अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो किसी भी कॉइन में आप यहाँ से भी जोड़ना चाहते हैं, फर्स्ट से लेकर लास्ट तक जोड़ना चाहते हैं, आप देख लीजिएगा कि परसेंटेज में कितना हो रहा है। इतना इसका सिंपल वे में परसेंटेज अगर आपके यहाँ पर साठ साठ परसेंट या सत्तर परसेंट रखेंगे तो सेफ हो जाएगा। इसका मतलब ये हो गया कि किसी भी कॉइन में आप ट्रेड लगाना चाहते हैं तो एक्सपेक्ट कीजिए कि कॉइन कितने परसेंट गिरता है। मार्केट जब डंप होता है तो कोई भी कॉइन कितना परसेंट गिरता है, जाहिर सी बात है बीस परसेंट गिरता है या फिर तीस परसेंट गिरता है, या फिर कोई अगर अल्ट कॉइन है तो चालीस परसेंट गिरता है, कभी-कभी इससे पचास परसेंट भी गिरता है। और कई कई सिचुएशन में जब मार्केट काफ़ी ज़्यादा पैनिक होता है तो सिक्सटी एंड सेवेंटी परसेंट भी कोई कोई गिर जाता है, जैसे शिबा इनु के वगैरह, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर मैक्सिमम डाउन जाकर रखना है ताकि जितना भी मार्केट गिरे इससे जो है सो मेरा बोट जो है सो बाइक करता रहे और मुझे यहाँ पर प्रॉफिट होता रहे, ठीक है। उम्मीद है इस चीज़ को आप समझ गए होंगे। दोनों को जोड़ देना है, परसेंटेज रखना है, सिक्सटी से सेवन परसेंट रखना है, और इसको यहाँ पर जोड़कर सारा जोड़कर यहाँ पर जो आपने सेट किया है ये जो, ठीक है, पंद्रह डॉलर सेट किया होगा तो उससे जो है सो मल्टीप्लाई कर दीजिएगा दस का, क्योंकि यहाँ पर सभी में एक जी है। बीस डॉलर रखे होंगे, अगर सपोज कीजिए यहाँ पर आपने थर्टी डॉलर रखा है तो थर्टी इंटू टेन यानी कि यही ट्रेड आपका तीन सौ डॉलर का हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है इस चीज़ को समझ गए होंगे। ये हो गया फर्स्ट टाइप का ट्रेड, ठीक है। अब हम चलिए दूसरे टाइप के ट्रेड के बारे में बात करते हैं। दोस्तों हमारा जो दूसरा ट्रेड है वो है, मैं एटा के ऊपर मैं आपको जस्ट एग्जांपल के सेट कर दिखा रहा हूँ। ये है मैंने एटा के ऊपर ट्रेड रखा है, ठीक है। सिंपल सा trade setting के जाते हैं। trade setting में देखिए यहाँ पे मैंने पंद्रह डॉलर रखा है, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मिनिमम से मिनिमम आपके पास फंड है तो आप मैक्सिमम से मैक्सिमम कॉइन को सेलेक्ट कर सके। आप पंद्रह से जाकर आप बीस भी कर सकते हैं, तीस भी कर सकते हैं, चालीस भी कर सकते हैं, जितना चाहे आप कर सकते हैं। टोटल आपकी यहाँ पर सेटिंग रहेगी, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर मिनिमम सेटिंग बता रहा हूँ और ये जो सेटिंग मैंने यहाँ पर रखा है ये तीन सौ डॉलर का रखा हुआ है। ऐसे तीन सौ पंद्रह होता है लेकिन मैं तीन सौ को मानकर चलता हूँ, ठीक है। तो तीन सौ डॉलर का सेटिंग रखा है। अब तीन सौ डॉलर का सेटिंग में क्या फ़ायदा होता है और डेढ़ सौ डॉलर का सेटिंग में क्या फ़ायदा है वो मैं दोनों बात करूँगा, ठीक है। तीन सौ डॉलर का सेटिंग जो सबसे ज़्यादा वैल्यूबल और सबसे ज़्यादा मेजर कॉइन है उसमें रखेंगे, क्योंकि वहाँ पर उन कॉइन में ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है और वो कॉइन ज़्यादा वैल्यूबल है। जब वो भी बताऊंगा कि ज़्यादा कौन सा कॉइन वैल्यूबल है, ज़्यादा कौन सा कॉइन का ज़्यादा यूज़ है, जिसका फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट लग रहा है, उसको आप यहाँ पर इस टाइप का तीन सौ डॉलर का ट्रेड ले सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं, यहाँ पर पंद्रह डॉलर मैंने रखा हुआ है। यहाँ पर मार्जिन कॉल जो लिमिट रखा है मैंने यहाँ पर सिक्स टाइम रखा है। इससे पहले जो मैंने डेढ़ सौ डॉलर का ट्रेड रखा था वहाँ पर मैंने दस रखा था, ठीक है। और ये सेटिंग आप इसी टाइप से रखिएगा, इसके बारे में डिटेल आगे बात करेंगे, अभी मैं इसको नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। इसके मार्जिन कन्फिगरेशन में जाते हैं, मैंने यहाँ पर सेटिंग क्या रखा है, यहाँ पर देखिए वन रखा है, two three four five six, इन तीनों को अगर आप कैलकुलेट करेंगे, जोड़ेंगे तो यहाँ पर होता है ट्वेंटी वन, ठीक है। यानी कि मल्टीपल जो है ट्वेंटी वन मल्टीपल होता है, और इसको यहाँ पर कितना से मल्टीपल करेंगे, पंद्रह से, तो ट्वेंटी वन इंटू पंद्रह जो होगा हमारा यहाँ पर होता है तीन सौ पंद्रह, यानी कि ये जो मेरा ट्रेड है ये तीन सौ पंद्रह डॉलर का ट्रेड है। अब आप सोच रहे हैं कि मैंने इस तरीके से यहाँ किया क्यों किया, वहाँ तो मैंने सारे जगह वन वन रखा था, लेकिन यहाँ पर मैंने एक एक क्यों बढ़ाते गया, ठीक है। तो इसका रीज़न ये है कि जब मार्केट फर्स्ट में थोड़ा तीन परसेंट डाउन आएगा तो वन टाइम बाई करेगा, साढ़े चार परसेंट डाउन जाएगा तो इसका डबल कर लेगा, इससे थोड़ा ज़्यादा कर लेगा, ठीक है, यानी कि तीस डॉलर का बाई करेगा। फिर छः परसेंट डाउन जाएगा तो यहाँ पर पैंतालीस डॉलर का बाई करेगा। फिर जब यहाँ पर आठ परसेंट डाउन जाएगा तो यहाँ पर ये साठ डॉलर का बाई करेगा। तो इसी तरीके जैसे मार्केट डाउन चलता चलता चला जाएगा, यहाँ पर ज़्यादा बाई करता चला जाएगा। तो यहाँ पर बेनिफिट ये होता है कि कम प्राइस में आप यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन ले पाते हैं। इसके बाद मार्केट जब थोड़ा सा अप जाएगा तो यहाँ पर आपके पास सेल आउट करके प्रॉफिट बुक करने के लिए ज़्यादा फंड रहेगा। और वहाँ पर क्या दिक्कत होती थी, और जहाँ पर मैंने वन वन किया था वहाँ पर आपके पास कॉइन भी कम रहेगा और सेल करके वहाँ पर आपका प्रॉफिट भी कम होगा। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया था कि वो सेटिंग डेढ़ सौ का था और ये सेटिंग तीन सौ डॉलर का है, तो जाहिर सी बात है कि तीन सौ डॉलर का सेटिंग में आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा, डेढ़ सौ डॉलर का सेटिंग में आपका थोड़ा सा कम प्रॉफिट होगा, लेकिन प्रॉफिट दोनों जगह होगा, ठीक है। अब आप इसको चाहे तो इसको मल्टीपल भी कर सकते हैं, वन कर सकते हैं, टू कर सकते हैं, four, eight, sixteen and thirty two. अब इतना जब करेंगे तो इतना सारा को जोड़कर इसको मल्टीपल कर दीजिएगा पंद्रह से, तब आप देखिएगा कि ये लगभग, तो ये पूरा ट्रेड जो है लगभग लगभग एक हज़ार डॉलर का हो जाता है, ठीक है। लेकिन इस टाइप का सेटिंग रहेगा तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी आप यहाँ पर जो मैंने आपको यहाँ बताया था मार्जिन सेटिंग, सबसे डाउन का दो जो दो रहेगा वो ज़्यादा गैप रखिएगा, क्योंकि जब मार्केट टूटता है और जब अब दस परसेंट से या बारह परसेंट से नीचे जाता है तो वो बहुत ही जल्दी बीस परसेंट या पच्चीस परसेंट से भी नीचे चला जाता है। तो इसलिए यहाँ पर जाकर नीचे का जो रहेगा वो ज़्यादा ज़्यादा रखिएगा, ताकि सबसे कम प्राइस पर सबसे ज़्यादा कॉइन यहाँ पर आप बाई कर पाएँ। और इस तरीके से जब आपका होगा तो आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट होगा। अब चलिए दोस्तों यहाँ पर हम दूसरे सेटिंग की बात कर लेते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर ब्रीफ कर देते हैं कि ये एक्चुअल में क्या है, 1.3% क्या है। 1.3% का ये मतलब हो गया कि टोटल जो आपका प्रॉफिट होगा, ये जब मार्केट थोड़ा सा 1.3% अप होता है तो इस जगह पर आपका सारा प्रॉफिट सेल सेल आउट करके आपको प्रॉफिट बुक कर देगा। तो ये है 1.3%।
अब यहाँ पर बहुत लोग कहते रखते हैं कि 1.3 परसेंट की जगह पर 1 पॉइंट आप 9 परसेंट रख देते हैं, 1.6 परसेंट रखते हैं और कोई कोई तो 2 परसेंट से भी ज़्यादा रख देते हैं। तो इससे आपको ज़्यादा रखने से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होने वाला है, इसलिए आप यहाँ पर कम से कम रखिएगा, क्योंकि मार्केट में जो फ्लक्चुएशन होता है वन परसेंट या वन पॉइंट फाइव परसेंट, ये बहुत जल्दी फ्लक्चुएशन होता है। अगर आप इसको ज़्यादा रखेंगे तो फ्लक्चुएशन कम होगा, और फ्लक्चुएशन कम होगा तो आपको यहाँ पर बार बार बाई सेल नहीं होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि जितना आप यहाँ पर कम रखेंगे सबसे अच्छा होता है 1.1 रखेंगे या फिर 1.3 रखेंगे या फिर ज़्यादा ज़्यादा हार्डली आप 1.5 रखेंगे, ठीक है। तो ये बेस्ट रहेगा। ये छोटा अमाउंट रखेंगे तो छोटी छोटा प्रॉफिट होगा लेकिन बार बार होगा, ज़्यादा अमाउंट रखेंगे तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा लेकिन कम बार होगा। तो उम्मीद है इस चीज़ को आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। इसके बाद नीचे का यहाँ बात करेंगे 0.1 परसेंट, जैसा मैंने बताया था कि 1.5 1.3 परसेंट बढ़ने के बाद जैसे ही मार्केट थोड़ा सा अप होता, थोड़ा सा डाउन जाता है 0.1 परसेंट, तभी ये प्रॉफिट बुक करता है। और टोटल जो प्रॉफिट बुक होगा आपका 0.3 परसेंट माइनस 0.1 परसेंट, यानी कि 1.2 परसेंट का आपका प्रॉफिट बुक करेगा। ये ऑप्शन की बात करता हूँ, ये है buy in call back, just इसका जो है उल्टा है, ठीक है। ये आ, सेल करता है, इतना डाउन आता है तब सेल करता है, ये बाई करता है, इतना अप जाता है तब बाई करता है। जैसे कि मैं आपको समझाने के लिए बता दूं, 0.3 परसेंट जो यहाँ पर मैंने रखा है, यहाँ पर देखिए ये है मार्जिन लिमिट, ठीक है। ये तीन परसेंट जो डाउन जाएगा, जैसे कि यहाँ पर तीन परसेंट डाउन गया, लेकिन कितना अप जाएगा 0.1 परसेंट, या फिर जो मैंने यहाँ पर सेट किया हुआ है इतना अप जाएगा तभी यहाँ पर बाई करेगा। फिर मान लो चार परसेंट साढ़े चार परसेंट डाउन गया, इसके बाद फिर थोड़ा सा अप जाएगा 0.3 परसेंट जो मैंने सेट किया हुआ है, ये सेव किया है बाय इन कॉल बैक, ये 0.3 परसेंट सेट किया है। तो इसी तरीके से जैसे जैसे डाउन जाएगा, जैसे कि यहाँ से अगर 8 परसेंट डाउन जाता है, ठीक है, 8 परसेंट डाउन जाने के बाद जैसे थोड़ा सा अप जाएगा यहाँ पर 0.3 परसेंट, तभी ये यहाँ पर बाई कर लेगा, ठीक है। तो समझ लीजिए कि जस्ट इसका जो है सो उल्टा, ये दोनों अपोजिट है, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ यहाँ पर कुछ लोगों को सेटिंग करने में परेशानी हो सकती है, ये वाला ऑप्शन, ठीक है, ये वाला ऑप्शन के बारे में बहुत लोगों को नहीं पता है कि ये पोजीशन क्या है, ठीक है। तो ये पाँच नंबर के बाद जो अलग से यहाँ पर ट्रेड लगता है, इसको आपको यहाँ पर अलग से सेटिंग करना पड़ेगा। स्टार्टिंग में जितना रखा है आपने उसी के बराबर यहाँ रखिएगा, जैसे 1.3 रखे हैं तो आप 1.3 रखिएगा, या फिर आप 1.4 या फिर 1.5 कर सकते हैं, ठीक है। उससे अगर आप कम रखेंगे तो आपका यहाँ पर ये सेटिंग नहीं होगा, उसके बराबर या उससे ज़्यादा रखना है, ठीक है। जैसा मैं बता देता हूँ कि चार नंबर जैसा कि मैं बता देता हूँ, यहाँ पर मैंने रखा है 1.3, तो मुझे यहाँ पर भी रखना पड़ेगा 1.3, यहाँ पर रखना पड़ेगा 1.3 या फिर 1.4 रखना पड़ेगा। अगर यहाँ पर 1.2 कर देंगे, अगर यहाँ पर 1.2 कर देंगे तो ये सेटिंग ही नहीं होगा, ठीक है। इसलिए ये चीज़ आप देख लीजिएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे तो छोटा-छोटा बहुत सारा चीज़ है, यहाँ पर देख लीजिएगा। ये हमेशा आपका साइकिल में होना चाहिए। अगर आपका वन शॉट हो जाएगा या पॉज मोड में हो जाएगा तो बार बार रिसाइकल नहीं होगा। तो इसको अगर आप यहाँ पर देख लीजिएगा कि वन शॉट किया हुआ है या ये साइकिल किया हुआ है, ठीक है। जैसा आप देखेंगे साइकिल पे क्लिक कीजिएगा तो बार बार यहाँ पर बाई सेल होता रहेगा। साथ ही आप यहाँ पर देखिएगा कि स्टॉप मार्जिन को यहाँ पर वन ही रहना चाहिए। अगर ऑफ हो जाएगा तो ये नीचे जो है सो बाई नहीं कर पाएगा। जैसे कि ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए ओपन कॉल मार्जिन का ऑप्शन आ गया है, आपको यहाँ पर ओपन कर देना है तो यहाँ पर जो है बाय सेल होता रहेगा। साथ ही स्ट्रेटजी मोड में बेस्ट रहेगा, ये नीचे का जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऊपर का भी ऑप्शन सेलेक्ट है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम प्रॉफिट जो होता है रियल टाइम सेटलमेंट में ये मैक्सिमम लोगों में होता किया, किया जाता है, तो इसको जाकर कंफर्म कर दीजिएगा तो ये सेटिंग हो जाएगा, ठीक है। और ये सारी चीज़ों को मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ, सेल और बाय है, तुरंत आप चाहे तो सेल भी बाय कर सकते हैं, आप करंट प्राइस पर इसको सेल भी कर सकते हैं, करंट प्राइस पर बाई भी कर सकते हैं। तो मेरा कहना है कि अगर आप बाई और सेल करना ही चाहते हैं तो खुद एक्सचेंज से क्यों ना करें। हालांकि इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ है तो इस ऑप्शन को आप ज़्यादा हम तो यूज नहीं करते। आप चाहे तो किसी को अगर आप सेल करना चाहते हैं करंट प्राइस पर यहीं से सेल कर सकते हैं, या फिर एक्सचेंज से जाकर सेल करना चाहते हैं तो एक्सचेंज से जाकर सेल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको आ, सारा सेटिंग का ओवरव्यू दिखेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना का सेटिंग किया हुआ है आपने और कितना सारा चीज़ आपको दिख सकता है। इसके बाद सारा सेटिंग को आप यहाँ पर करके यहाँ पर बोर्ड को स्टार्ट कर दीजिएगा, ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगा और आपका स्टार्टिंग होना चलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। बस आप एक मिस्टेक यही मत कीजिएगा कि आ, मैंने जो सेटिंग बताया था तो सेटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप ट्रेड लगाइएगा, उससे ज़्यादा कॉइन में ट्रेड लगा देंगे तो आपका जो है सो बैलेंस स्टक हो जाएगा, आपका एक्सचेंज में जो बैलेंस है वो स्टक हो जाएगा। इस टाइप का मैसेज आपके पास बार बार आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और इससे होता ये है कि आपको यहाँ पर डबल लॉस होता है। जब इस टाइप का मैसेज आना स्टार्ट, डबल लॉस ये होता है कि सबसे बड़ी है कि आप डीप में सबसे जब मार्केट डंप होता है तो आप जो है कम प्राइस पर यहाँ पर जो कॉइन्स बाई नहीं कर पाते हैं, और जब कम प्राइस पर कॉइन नहीं बाई करते हैं, यहाँ पर ही आपने हाई प्राइस पर कॉइन्स बाई किया और इसके बाद मार्केट मार्केट जो नीचे जा रहा है नीचे जा रहा है, लेकिन आपके पास यूएसडीटी नहीं है ताकि आप कम प्राइस पर कोई कॉइन को बाई कर पाएँ। इससे आपका होगा क्या कि ये जो फ्लोटिंग लॉस है ये बढ़ता चला जा रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इस कॉइन का फ्लोटिंग लॉस कितना ज़्यादा हो गया है। फ्लोटिंग लॉस जिसको हम टेम्प्रोरी लॉस कहते हैं, ये लॉस वो लॉस है जब मार्केट डीप जाता है, जब मार्केट डाउन जाता है तो ये लॉस बढ़ता चला जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप trade setting आपका सही रहेगा, अगर आपने सही से कॉइन सिलेक्शन किया है, आपका सेटिंग सही है, तो मार्केट कितना भी डीप जाएगा, ज़्यादा डीप पर कम कॉइन में कम प्राइस पर ज़्यादा कॉइन उठाएगा, और जैसे ही ज़्यादा कॉइन उठाएगा आपका फ्लोटिंग लॉस ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। इसके बाद जैसे ही आपका थोड़ा सा मार्केट जो आपने सेट करके रखा है, एक परसेंट या डेढ़ परसेंट जो भी सेट कर रखा है, उतना मार्केट अप जाएगा तो सारा सेल आउट करके आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर देगा। That mean अगर आपके पास फंड है, मार्केट डीप जाने पर फंड है, तो आपके लिए बेस्ट होगा, आपको यहाँ पर फ्लोटिंग लॉस काफ़ी कम होगा और ये फ्लोटिंग लॉस बहुत ज़्यादा कवर हो जाएगा। लेकिन नए लोगों के द्वारा किया जाता है उसके उल्टा, मतलब कि जब उसको ज़्यादा ज़रूरत होती है, जब उसके बोट को यूएसडीटी की ज़्यादा ज़रूरत होती है ताकि वो कम प्राइस पर ज़्यादा कॉइन बाई कर पाए, उसी टाइम उसके पास यहाँ पर एसेट्स बैलेंस कमी हो जाता है और आपको इस टाइप का यहाँ पर मैसेज आना स्टार्ट हो जाएगा और बोट जो है सो मार्जिन कॉल स्टॉप हो जाएगा। मतलब कि आपको यहाँ पर डबल लॉस हो गया। डबल लॉस मतलब क्या मतलब हुआ कि आपने हाई प्राइस पर बाई किया था कॉइन को, जब मार्केट डाउन आया तब आपको बाई करने की ज़रूरत थी, लेकिन जब मार्केट डाउन आ गया तब आपके पास फंड नहीं है, तब आपका बोट जो है पाउज हो गया। मतलब कि बोट का सबसे ज़्यादा जब ज़रूरत था तभी उस टाइम आपके पास फंड नहीं है। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि फ्लोटिंग लॉस से बचने के लिए आपका trade setting सही होना चाहिए और आपका कॉइन सिलेक्शन सही होना चाहिए और आपने कितना कॉइन के मार्जिन कॉल क्या रखा है। अगर आपका trade setting सही नहीं रहेगा तो मार्केट में आप इस बोट को ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज नहीं कर पाएंगे और ज़्यादा अच्छे तरीके से बेनिफिट आपको यहाँ नहीं ले पाएंगे। लेकिन अगर आपका trade setting सही है तो आपको इस बोट से डेली का अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। अच्छा प्रॉफिट that mean कोई कोई तो दस परसेंट से भी ज़्यादा का प्रॉफिट निकाले हैं, पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा का प्रॉफिट निकाले हैं सिर्फ एक दिन में। मार्केट कितना भी डीप चला जाए, कितना भी डाउन चला जाए, तीस परसेंट टूट जाए, चालीस परसेंट टूट जाए, पचास परसेंट टूट जाए, साठ परसेंट टूट जाए, लेकिन आपको यहाँ पर बोट हर सिचुएशन में आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट देने का सेटिंग इस बोट में दिया गया है। बस आपको ज़रूरत है इस बोट को यूज़ करने का कि कैसे आप इस बोट को यूज़ कर पाते हैं। यहाँ पर बहुत सारी फैसिलिटी दी गई है। और भी जानकारी के लिए अगर आपको बोट से रिगार्डिंग, RoyalQ से रिगार्डिंग, सेटिंग से रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आप मेरी टीम में काम कर रहे हैं, चाहे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर प्रॉपर रूप से एडिट करूँगा कि बोट को आपको सेटिंग कैसे करना है। आप चाहे तो अपना ही सेटिंग लगा सकते हैं या फिर आप सिंपल सा जो है सो आप सर्कल भी यूज़ कर सकते हैं। सर्कल यूज़ करना बिल्कुल आसान है। अगर आप इतना कुछ नहीं करना चाहते हैं तो सर्कल यूज़ करके कर सकते हैं। सर्कल में आप यहाँ पर सर्च करेंगे और सर्च करेंगे online PESA, online P E S A, space मत डालिएगा। यहाँ पर मेरा सर्कल आ जाएगा। सर्कल को जाकर यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। ज्वाइन करने का यहाँ पर दिया रहेगा, इस टाइप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर सिंच सर्कल का ऑप्शन आ जाएगा। सिंच कर लीजिएगा और आपको यहाँ पर कुछ चीज़ डालना है, जैसे कि अगर आप यहाँ पर, अ, बाई इन फर्स्ट अमाउंट जो मैंने पहले बताया था पंद्रह डॉलर मिनिमम है, ठीक है, पंद्रह डॉलर डालिएगा। नंबर ऑफ स्ट्रेटजी मतलब कितने कॉइन में आप ट्रेड लगाना चाहते हैं, तो वो चीज़ के लिए आप अपना फंड देख लीजिएगा कितना फंड आपको अलाउ करता है। अगर यहाँ पर दो डालेंगे तो आपके पास कम से कम तीन सौ डॉलर का फंड होना चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पर तीन डालेंगे तो आपके पास चार सौ पचास डॉलर का फंड होना चाहिए। तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ देख लीजिएगा कि आपका एक्सचेंज में फंड कितना है। फंड से याद आया तो एक चीज़ आपको देखना बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेरे पास तो फंड बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर देखना है स्पॉट वॉलेट में। बहुत लोग ओवरव्यू देखकर कहते हैं कि मेरे पास फंड तो ज़्यादा ही है, जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ ये ओवरव्यू। जब आप एक्सचेंज खोलेंगे तो ओवरव्यू में दिखाता है और आप यहाँ पर देख रहे हैं तो बहुत लोग कहते हैं सर मेरे पास तो फंड बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन ये आपको यहाँ पर नहीं देखना है, आपको सिंपल से यहाँ पर स्पॉट पे क्लिक करना है। स्पॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर यूएसडीटी देखना है कि आप मेरे पास यूएसडीटी कितना है। इसके साथ ये भी देखना है कि वो जो यूएसडीटी है कहीं ऑर्डर में तो नहीं है, कहीं आपने बाई का ऑर्डर लगा के तो नहीं रखा है। आपको सिंपल से यहाँ देखना है कि मेरा यूएसडीटी फंड जो है स्पॉट वॉलेट में अवेलेबल कितना है, वही आपका फंड है। तो इसी फंड को देखकर आप यहाँ पर ट्रेड लगाइएगा। ऐसा नहीं कि आपने ओवरव्यू देखकर बहुत सारे कॉइन में ट्रेड लगा दिया और फिर वही हाल हुआ कि जब मार्केट डाउन चला गया, जब आपको बोट की ज़्यादा ज़रूरत थी तभी आपका बोट यहाँ पर पाउज हो जाएगा, बोट काम करना बंद कर देगा और आपका फ्लोटिंग लॉस जो मैंने पहले बताया था वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तब कहेंगे सर बोट प्रॉफिट नहीं दे पा रहा है, अब क्या करें, मेरे पास फंड नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को बचने के लिए आपको trade setting सही से लगाना होगा। अगर आप trade setting नहीं लगाएंगे तो आपको यहाँ पर इस चीज़ बोट को सही तरीके से यूज नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने यहाँ सर सारा चीज़ समझ गया होगा। फिर भी कोई क्वारी हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं मेरे, तो इंस्टेंट जो है सो वहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर और भी डिटेल जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारा जो जूम मीटिंग डेली चलता है उसको जाकर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। जूम मीटिंग ज्वाइन करने से जब भी आपके पास टाइम मिले तो आप टेक्निकल सेशन में जरूर रहिएगा। इससे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलता है। आपको सिर्फ यहाँ प्लान पर नहीं किया जाता है, आपको trade setting कैसे किया जाता है, कैसे मार्जिन कॉल लिमिट वगैरह किया जाता है, ये सारा चीज़ आपको यहाँ बताया जाता है, सिखाया जाता है, इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। तो इसलिए आप फ्री ऑफ कॉस्ट में अगर सीखना भी चाहते हैं जूम मीटिंग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। वहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी जो आपको RoyalQ के बाद भी आपको काम देगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको RoyalQ में काम देगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो में आपको काफ़ी चीज़ें लगी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी कोई चीज़ अगर आपको जानकारी लेनी हो तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमारा यूट्यूब चैनल जो है उसको जाकर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप जो है जाकर उसको भी जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ साथ हमारा ट्विटर हैंडल को भी जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि जो भी छोटा मोटा अपडेट रहता है मार्केट से regarding, crypto currency regarding, bitcoin से रिलेटेड, वो आपको इंस्टेंट मिल जाएगा और आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक thanks, take care, bye bye.